नमस्कार साथियों, मैं आपका साथी, आपका दोस्त Vijaypal kuri, law college Rajasthan विश्वविद्यालय के सभी नौजवान साथियों का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं। साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है कि राजस्थान विश्वविद्यालय के मुख्य परीक्षा के जो फॉर्म हैं वो शुरू हो चुके हैं और उनके बारे में मैं आपको बताऊं कि 16 जनवरी से राजस्थान विश्वविद्यालय मुख्य परीक्षा के फॉर्म शुरू हुए हैं, जो कि बिना लेट फीस 27 तारीख तक भरे जाएंगे। उसके बाद 28 तारीख से 1 तारीख तक उन सौ रुपये लेट फीस के साथ और पाँच सौ रुपये लेट फीस के साथ 2 फरवरी से लेकर 5 फरवरी तक भरे जाएंगे और दोगुने परीक्षा शुल्क के साथ 6 फरवरी से 10 फरवरी तक भरे जाएंगे। तो सभी साथी कोशिश करें कि आप 27 तारीख तक सभी अपना मुख्य परीक्षा फॉर्म है वो फिल कर लें। अब कई साथियों को कई प्रकार की समस्याएं आ रही थी, तो उन समस्याओं को भुनाने के लिए ही मैं आप सभी के सामने आया हूं। तो अब आपको बताता हूं कि परीक्षा फॉर्म है वो कैसे भरे जाएंगे। उसके लिए सबसे पहले अपन गूगल क्रोम पे जाएंगे। तो अब गूगल पे जाके अपन सीधा खोलेंगे univraj dot O R G. जैसे हमारे यहाँ पहले से बुक मार्क में था तो यहाँ यूनिवराज डॉट ओ आर जी खोला, उसमें ये यूनिवराज डॉट ओ आर जी पे क्लिक किया। उसके बाद इधर लेफ्ट कॉर्नर में आएगा फिल एग्जाम फॉर्म 2024, इस पर अपन क्लिक करेंगे। इस पर अपन क्लिक करने के बाद दोस्तों, इस बार यूनिवर्सिटी ने एक नई यूजीसी की जो गाइडलाइन है उनके तहत, न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत सबको एबीसी आईडी बनाना ज़रूरी है एग्ज़ाम फॉर्म, परीक्षा फॉर्म फिल करने के लिए। तो जो एबीसी आईडी है वो एबीसी आईडी कैसे बनेगी, इसका एक छोटा सा वीडियो यहाँ दिया हुआ है, जो कि आप यहाँ वेबसाइट से देख लेना और मैं आपको ग्रुप में भी एक वीडियो ये जो है प्रोवाइड करा दूंगा। तो डिजी लॉकर में जाके एबीसी आईडी बनानी है और एबीसी आईडी आप सबको ज़रूरत है, एबीसी आईडी की सबको ज़रूरत पड़ेगी। नहीं बनी हुई तो यहाँ से सीधा जनरेट एबीसी आईडी पे क्लिक करके आप सब लोग बना लेना। उसके बाद अब अपन को यहाँ सबको रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड डालना है। तो आप ये पूछेंगे कि रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड कहाँ से मिलेगा। इसके लिए अपन सबसे पहले अपने पास पहले से तो है नहीं, तो अपन क्लिक करेंगे न्यू यूज़र रजिस्ट्रेशन पे। इस पे अपन जो अपनी एबीसी आईडी है वो एबीसी आईडी इसमें अपन डालेंगे और इसमें एबीसी आईडी डालने के बाद अपन को क्या होगा कि वो सब चीज़ें मिल जाएगी। मैं आपको एक बार डाल के दिखाता हूँ। जैसे मेरी इसमें एबीसी आईडी बनाई हुई है किसी स्टूडेंट की, वो एबीसी आईडी में डालता हूँ। उसके बाद आपको बताता हूँ, जैसे ये एबीसी आईडी पर डालने के लिए यहाँ ये क्लिक किया, four seven zero seven, four seven zero seven nine eight six five six five five seven three five, इस पर अपन किया और सीधा यहाँ से गेट एबीसी आईडी डिटेल्स पे अपन क्लिक करते हैं।
क्लिक करने के बाद अपन को ये सब यहाँ से ये सब चीज़ें फिल करनी पड़ेगी, A B C I D, student name, father's name, mother's name और डी ओ बी और जेंडर और mobile number, email I D, Aadhaar number और फोटो। अब इसमें एक चीज़ ये ध्यान से देख लेना आप, फोटो यहाँ पर हमें जिफ में, जी I F में अपन को अपलोड करनी है, साइन भी अपन को जी I F file में अपलोड करना है। तो ये जिफ फाइल है वो आप गूगल पे जाके और convert J P G to G I F डाल लेना, तो आपकी जो फाइल है वो जे पी जी से जी I F में कन्वर्ट हो जाएगी। और आप ध्यान रखना कि इसकी साइज़ है वो भी सौ के बी से कम रखनी है अपन को, तो वो भी आप गूगल से कन्वर्ट कर लेना, रिड्यूस साइज कर लेना और convert to J P G to G I F कर लेना, वो गूगल से कर लेना आप। तो ये दोनों फाइल जिफ में डाउनलोड करना, सौ के बी से कम करना, यहाँ अपलोड करना और सीधा सबमिट पे क्लिक करना। सबमिट पे क्लिक करते ही आपको वो आईडी मिल जाएगी, लॉगिन आईडी और पासवर्ड मिल जाएगा आपको। मेरे पास पहले से जनरेट की हुई है इस स्टूडेंट की, तो मैं आपको सीधा वहीं लेके चलता हूँ, सीधा वहाँ से। अपने पास सबसे, अपने पास ये जनरेट की हुई थी, तो मैं अब आपको सीधा, मेरे पास लॉगिन आईडी और पासवर्ड है, तो मैं आपको वहाँ से दिखाता हूँ। ये लॉगिन आईडी और पासवर्ड मेरे पास पहले से है, तो मैं यहीं से शुरू करता हूँ। पासवर्ड तो साथियों आप सबके मोबाइल नंबर होंगे, जो आप मोबाइल नंबर डालोगे वो आपके पासवर्ड होंगे, और जो लॉगिन आईडी है वो वहाँ मिल जाएगी आपको, two four zero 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 six eight nine one four. ये मैंने लॉगिन आईडी और पासवर्ड डाल दी है। पास आईडी और पासवर्ड आपको यहीं से मिलेंगे, यहाँ न्यू रजिस्ट्रेशन करोगे उसमें सारी चीज़ें डालोगे तो आपको मिल जाएंगे। अपन यहाँ से लॉगिन करते हैं। लॉगिन करने के बाद दोस्तों ये यहाँ पर आपने जो फाइल अपलोड की थी वो यहाँ आ जाएगी, साइन आपका अपलोड आ जाएगा, आपको यहाँ कुछ भी अपलोड नहीं करना। अब आपको सीधा जाना है फिल एप्लीकेशन फॉर्म पे। फिल एप्लीकेशन फॉर्म पे जाके ये कैटेगरी पे क्लिक करोगे, आप रेगुलर स्टूडेंट हो, आप फिर यहाँ यूजी और पीजी में सेलेक्ट होगे तो अपन पीजी कोर्स में आता है अपना, तो अपन पीजी पे क्लिक करेंगे। उसके बाद क्लास और फैकल्टी पे अपन क्लिक करेंगे, एलएलबी पे क्लिक करेंगे और उसके बाद अपन यहाँ जाएंगे सीधा, जिसको एलएलबी फर्स्ट ईयर का भरना है वो फर्स्ट ईयर का भरो, जिसको सेकंड ईयर का भरना है वो सेकंड ईयर का, जिसको फाइनल ईयर का भरना है वो फाइनल ईयर का। तो अपन यहाँ फर्स्ट ईयर का फॉर्म देख लेते हैं। फर्स्ट ईयर का, फर्स्ट ईयर पे क्लिक करेंगे, उसके बाद अपन यहाँ बैंक पे क्लिक करेंगे और प्रोसीड वाले बटन पे दबाएंगे।
ठीक है साथियों, फिर यहाँ ये ये खुलेगा तो इसको अपन ओके पे क्लिक करना है और ये एक और पेज आएगा। उसके बाद आपको फिर दोबारा यहाँ सीधा पीजी पे क्लिक करना है। ये फैकल्टी टाइप अपन जाएंगे यहाँ, ये एलएलबी पे क्लिक करना है। इसके बाद क्लास खुलेगी जिसके लिए भरना है तो एलएलबी फर्स्ट ईयर क्लिक करना है। ये एक बार क्लिक करोगे यहाँ दिखा दिया कॉलेज नोट फाउंड, तो फिर आप दोबारा एक बार क्लिक करना तो दोबारा आपका कॉलेज का नाम यहाँ आ जाएगा। एक बार यदि कॉलेज नोट फाउंड दिखाता है तो आप दोबारा ऐसे करके दोबारा क्लिक करना तो आज कॉलेज का नाम आ जाएगा। अब यहाँ अपन जाएंगे तो जो यूनिवर्सिटी लॉ कॉलेज के जो छात्र हैं वो मॉर्निंग के हैं वो यूनिवर्सिटी लॉ कॉलेज भरेंगे और जो इवनिंग के हैं वो university law college centre second भरेंगे। तो ये छात्र है जो university law college centre second का है, तो मैं डायरेक्ट इस पर university law college centre second पर क्लिक करता हूँ। बैंक पे जो भी आएगा आईसीआई बैंक, इस पर क्लिक करना है और प्रोसीड बटन पे दबाना है। इस पर दबाने के बाद साथियों अब ये एक और मेन स्क्रीन खुल गई, यहाँ एंटर रजिस्ट्रेशन नंबर आएगा। तो ये जो रजिस्ट्रेशन नंबर है ये आपको या तो जो लिस्ट है वो ग्रुप में मैं डाल दूंगा आपको। अभी यूनिवर्सिटी ने एक दो दिन पहले जो लो नोटिस बोर्ड पे जो लिस्ट लगाई थी उसमें सबके रजिस्ट्रेशन नंबर है, और यदि किसी साथी के पास नहीं भी है तो सीधा यहाँ जाएगा, अपनी डिटेल्स डालेगा। जैसे इस, इसकी मैं कैंडिडेट की डिटेल डालता हूँ। अंकेश नाम का ये लड़का है, अंकेश, इसके पिताजी का नाम है छोटे लाल यादव। तो तो पूरी डिटेल नहीं डालूंगा, शायद ऐसे ही ये आ जाएगा। तो अपन इसके यहाँ ये प्रोसीड पे फिर मैंने क्लिक कर दिया। प्रोसीड पे क्लिक किया तो साथियों ये यहाँ ये जो रजिस्ट्रेशन आईडी है वो रजिस्ट्रेशन आईडी आ चुकी है। अब इस रजिस्ट्रेशन आईडी को अपन बैक करेंगे वहाँ से और अपन को दोबारा वहाँ फिल करना है, फिर अपनी सारी डिटेल खुल जाएंगी। ठीक है साथियों, तो ये अपन ने बैक किया यहाँ से, ये अपन वापस यहाँ गए, वापस सारी चीज़ें अपन को भरनी पड़ेंगी। ये एलएलबी, ये एलएलबी फर्स्ट ईयर, ये कॉलेज का नाम सीधा डालेंगे अपन university law college centre two, ये university law college centre two, और ये बैंक पे क्लिक किया, ऐसे बैंक, और सीधा प्रोसीड पे क्लिक करना है। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद साथियों अपने पास रजिस्ट्रेशन नंबर अपन ने यहाँ से ले लिए थे, रजिस्ट्रेशन नंबर आ चुके हैं। मैं रजिस्ट्रेशन नंबर इस बाइक के डालता हूँ, इस बाइक के रजिस्ट्रेशन नंबर है eight two three nine two nine. इस पर क्लिक करें, सीधा प्रोसीड पे दबाएंगे अपन। प्रोसीड पे दबाते ही फॉर्म खुलेगा और बहुत ईजी सा, बहुत छोटा फॉर्म है साथियों, आप फ़ोन से ही भर लेना, किसी मित्र वाले के पास भी जाने की जरूरत नहीं है। ये मान लो मैं ये फ़ोन ही चला रहा हूँ, ये एलईडी जो है ये फ़ोन ये समझो, इस पर अपन को सिर्फ बेसिक डिटेल भरनी है। ये मात्र एक पेज है, आप ये देख लीजिए, इस एक पेज में मात्र बेसिक डिटेल्स है, कुछ भी अपन को अपलोड नहीं करना, कुछ नहीं करना, ये बेसिक डिटेल्स बननी है। सीधा लास्ट में प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक करेंगे। एक इंपॉर्टेंट चीज़ और है, आपको सबको दिक्कत आ रही है कि सब्जेक्ट्स कौन से चूज करने हैं, वो आपको मैं बता देता हूँ। साथियों ज़्यादा लंबा चौड़ा ये फॉर्म है नहीं, आप आराम से देख लीजिए, इसको मैं बता देता हूँ आपको, इसको मैं क्या डिटेल भरूंगा, आपको छोटा सा ज़्यादा लंबा हो जाएगा वीडियो, तो आपको मैं समझा देता हूँ एक बार, और फिर आप भर लेना। प्रोसीड पे क्लिक करोगे, सीधा मेक पेमेंट पे क्लिक करना और पेमेंट करना, आपका फॉर्म भरा जाएगा। इसमें साथियों अंकेश यादव आ रहा है तो अब यहाँ अपन को हिंदी में लिखना है, अंकेश यादव। अंकेश यादव हिंदी में लिख देंगे, यहाँ छोटे लाल यादव आ रहा है तो यहाँ नीचे छोटे लाल यादव अपन को हिंदी में लिखना है। इंग्लिश में आ रहा है, हिंदी में अपन को लिखना है। किरण देवी आ रही है तो यहाँ किरण देवी हिंदी में लिखनी है। ठीक है साथियों, इसके बाद अपन को जेंडर चूज़ करना है, मेल फीमेल जो भी हो, मीडियम जो भी आपको चूज़ करना है, हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम अपने पास अवेलेबल है, तो आप जो भी मीडियम चूज़ करना चाहो। उसके बाद यहाँ डेट ऑफ बर्थ, कास्ट आपको जो भी ओबीसी एमबीसी जो भी आपकी कास्ट है वो कास्ट ब्रो, फिजिकल हैंडीकैप्ड आप हो या नहीं हो तो ये नन कर देना, और रेगुलर कैटेगरी आपकी रेगुलर है तो आप कैटेगरी रेगुलर कर देना। उसके बाद यहाँ ये आएगा are you ward of Rajasthan university employee, मतलब आप यूनिवर्सिटी में कोई एम्प्लॉयर है उसके बच्चे थोड़ी हो तो आप जो है वो यस करेगा, जो नहीं है वो नो करेगा। यहाँ आपको डिटेल डालनी है अपनी आधार नंबर, ये पोस्टल एड्रेस डालना है, स्टेट राजस्थान और डिस्ट्रिक्ट आपका जो भी हो, पुराने वाले डिस्ट्रिक्ट आ रहे हैं अभी, सोचो कि गहलोत जी ने हमारा नया जिला बना दिया तो नए जिले अभी तक यहाँ से नहीं हो रहे हैं, यहाँ पुराने तैंतीस जिलों के हिसाब से काम चलेगा। पिन कोड डाल लेना, ईमेल आईडी डालना, मोबाइल नंबर डालना, और ये यहाँ है कि जो आपने जो मोबाइल नंबर प्रोवाइड कराए हैं क्या वो व्हाट्सएप पे है या नहीं है, तो आप हैं तो यस कर देना, नहीं है तो नो कर देना। फिर यहाँ details of last exam appeared in this university, इस यूनिवर्सिटी से यदि आपने कोई भी लास्ट एग्जाम यहाँ से पास आउट किया, जैसे आपने बीए की हो, बीकॉम की हो, बीएससी की हो, उस यूनिवर्सिटी की आपको डिटेल्स यहाँ फिल करनी है, रोल नंबर, क्लास और ईयर, और ये आपको डिटेल्स यहाँ फिल करनी है जो भी आपने लास्ट एग्जाम यूनिवर्सिटी से दी हो। और यहाँ are you already enrolled, ये कोई भाई मेरे को कह रहा था कि यहाँ जो रोल नंबर है वो सिर्फ एक ही लिखा रहा है, इसमें भी एक ही नंबर लिखा रहा है, तो यदि ये खुलता है इस पर अपन फिल कर सकते हैं, जैसे क्लास तो अपन फिल कर रहे हैं, इसमें क्लास कौन सी है ये अपन फिल कर पा रहे हैं, लेकिन अपन ने रोल नंबर वाला ये है तो ये नहीं खुल रहा है, तो फिर इसको आप ऐसा कैसा छोड़ देना, फिर आप यहाँ ग्रेजुएशन वाले में डाल देना, इसमें डाल देना, ठीक है, जो भी डिटेल्स हो वो इसमें डाल देना, इसमें नहीं डल पा रहे तो इसमें कोई एम ए एम कॉम इनकी डिटेल आएगी तो आती है तो ठीक है, नहीं पाती तो आपने बी ए बी कॉम किया तो वो पर देना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आर यू ऑलरेडी एनरोल्ड, इसके अंदर यहाँ मामला ये है कि जो इस यूनिवर्सिटी से पहले जिसने मतलब rajasthan university से एफिलिएटेड कोई भी कॉलेज या फिर यूनिवर्सिटी के किसी भी संगठक कॉलेज से आपने यदि बीएससी बीकॉम ये जो भी किया है आपने, तो आर आप ऑलरेडी एनरोल्ड हो तो आप इसको यस क्लिक कर देना। और आप किसी दूसरी rajasthan university के अलावा किसी भी दूसरी यूनिवर्सिटी से, चाहे शेखावाटी यूनिवर्सिटी हो, चाहे मत्स्य यूनिवर्सिटी हो, चाहे मोहनलाल सुखाड़िया यूनिवर्सिटी हो, किसी भी यूनिवर्सिटी से आप आए हैं तो आप यहाँ आर you already enrolled में आप नो क्लिक करोगे। नो क्लिक करोगे तो साथियों आप में इसमें जैसे जिसको ऑलरेडी एनरोल्ड है उसके लगभग सोलह सौ तीस रुपये का चालान कट रहा है, तो आपके शायद छः सौ नब्बे रुपये और ऐड होंगे। यदि आप ऑलरेडी एनरोल्ड नहीं हो तो छः सौ नब्बे रुपये आपके और ऐड होंगे और आपका चालान ज़्यादा कटेगा।
फॉर्म की हार्ड कॉपी साथ आप माइग्रेशन भी जमा करवा देना। तो ये आप अपने हिसाब से देख लेना, आप एंड ऑलरेडी एनरोल्ड हो तो यस, नहीं हो तो नो कर देना। उसके बाद यहाँ पर details of last qualifying examination, चाहे आपने बी कॉम की हो चाहे एम कॉम की हो, उसकी डिटेल्स आप यहाँ भर देना। यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान है ही अपनी लास्ट यहीं से। और फिर इसके बाद अब एक मेन चीज़ है जो बची है वो आपको बताता हूँ कि सब्जेक्ट्स कौन सी बननी है। इस बार हमारे सुनने में आ रहा था कि आपके जो फर्स्ट ईयर वाले हैं उनके नई स्कीम आ गई है तो उनके दस सब्जेक्ट्स होंगी, ऐसा सुनने में आ रहा था। कॉन्स्टिट्यूशन के दो पार्ट कर दिए, ऐसा सुनने में आ रहा। हम आपके, हम जैसे मैं सेकंड ईयर में हूँ तो हमारे तो नौ ही सब्जेक्ट चल रही थी, आपके दस बता रहे थे, लेकिन अब जब फॉर्म खुल रहा है तो फॉर्म में वही सब्जेक्ट आ रही हैं जो हमारे हुआ करती थी। तो आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं है, आपको सीधा एक से लेके सात तक सब में टिक करना है, एक से लेके सात तक सब सब्जेक्ट्स में टिक करना है। उसके बाद ये जो आठ और नौ ये दो, दो सब्जेक्ट हैं इनमें ये ऑप्शनल है, choose any one, choose subject any one, कोई सी भी एक चूज करनी है अपन को। तो इसमें अपन अपने legal and constitutional history of India है, ये सब्जेक्ट अपन को पढ़ाई जा रही है। तो आप नौ हजार आठ जो कोड नेम वाली जो सब्जेक्ट है लीगल एंड कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री, ये आप भरोगे, और जो ट्रस्ट इक्विटी एंड ये जो रिलेशनशिप जो भी है इसको आपको छोड़ना है। नौ नंबर की जो सब्जेक्ट है इसको आपको नहीं भरना है, इसको आपको छोड़ना है। उसके अलावा दस और ग्यारह पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करके आपको साथियों प्रोसीड पे क्लिक करना है। प्रोसीड पे क्लिक करते मैंने तो ये फॉर्म पूरा नहीं भरा तो आगे खुलेगा नहीं, इसमें बताएगा एक डिटेल्स फिल नहीं हुई। प्रोसीड पे क्लिक करते ही नीचे आएगा प्रिंट इनवॉइस और मेक पेमेंट, आपको सीधा मेक पेमेंट पे क्लिक करना है, सीधा पेमेंट करना है और आपका फॉर्म भर जाएगा। फॉर्म भरने के बाद आपको फॉर्म की हार्ड कॉपी का प्रिंट निकालना है। फॉर्म की हार्ड कॉपी के प्रिंट के साथ आप या तो अपना परिचय पत्र आईडी कार्ड जो कॉलेज से आपने रिसीव किया होगा, यदि नहीं किया है तो आपके पास फीस रिसिप्ट होगी उसकी कॉपी, इन दोनों में से एक कॉपी लगा के और एक आप आधार कार्ड की कॉपी लगा दीजिए, आधार कार्ड की कॉपी और कॉलेज आईडी या फिर फीस रिसिप्ट में से एक ये लगा के और फॉर्म की हार्ड कॉपी निकाल के इसको आपको कॉलेज कार्यालय में जमा करवाना है। और कॉलेज कार्यालय में फॉर्म की हार्ड कॉपी जमा करवाना अति आवश्यक है, इसको आपको जमा कराना पड़ेगा। अदरवाइज आपका जो एडमिट कार्ड है वो जारी नहीं होगा। और जो जिन साथियों ने अभी तक माइग्रेशन जमा नहीं कराया है उन साथियों से भी यही रिक्वेस्ट रहेगी कि वो भी जो अपना माइग्रेशन है वो अभी ले लें और इस फॉर्म के साथ ही अपना माइग्रेशन जमा कराएं, तो फिर उनको एडम ब्लॉक के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे, कॉलेज वाले उनका वो काम पूरा कर देंगे। तो आप कोशिश करना कि माइग्रेशन साथ के साथ ही जमा करा पाओ। जिन साथियों के पास माइग्रेशन नहीं है, जो अभी जमा नहीं करा सकते, उनके, उनको भी घबराने की कोई जरूरत नहीं है, वो बाद में जमा करवा देना, कोई दिक्कत नहीं है, चाहे आप दो महीने बाद कराओ, चार महीने बाद कराओ, कोई इश्यू वाली बात नहीं है। माइग्रेशन आप कभी भी जमा करा देना, लेकिन कोशिश करना कि इसके साथ कराओ तो आपको ज़्यादा भाग दौड़ नहीं करनी पड़ेगी। ठीक है साथियों, और किसी भी प्रकार की किसी भी साथी के कोई भी क्वेरी हो मैं Vijaypal kuri आपका दोस्त हमेशा आप सबके लिए हाजिर हूँ। किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या हो आप मुझे ज़रूर याद करना। मेरे मोबाइल नंबर हैं seven eight nine one two eight seven one seven zero. आप मुझे बेशक कभी भी इन नंबर पे कॉल कीजिए, मैं आपकी सेवा के लिए हमेशा हरदम हाजिर हूँ, हरदम तत्पर तैयार हूँ। इतना भी कहना चाहूँगा कि कोई साथी यदि कॉलेज में नहीं आ पाए, हार्ड कॉपी नहीं जमा करा पाए, तो आपका भाई विजयपाल हमेशा आपके लिए तैयार है। आप मुझे व्हाट्सएप पे अपनी हार्ड कॉपी और जो भी आईडी और आधार के डिटेल्स हैं वो मेरे को शेयर कर देना, मैं उनका हार्ड कॉपी जमा करा दूंगा। आप सब साथियों को मुझे नहीं लगता कि अब किसी प्रकार की कोई समस्या फोरम से संबंधित बची हो, फिर भी कोई रह गई हो तो आप ज़रूर मुझे बताना, मैं आपकी सेवा के लिए तत्पर तैयार हूँ। जय हिंद, जय भारत साथियों, इंकलाब जिंदाबाद।